आज का जो सवाल है उसके बारे में जितेंद्र जी जरा बताइएगा हमारे दर्शकों को कि जैसे रसोई में बैठकर खाना खाने के लिए आप हिदायत देते हैं, लोगों को उपाय बताते हैं, इसका क्या बेनिफिट रीज़न है एस्ट्रोलॉजी के लिहाज से भी और वास्तु से के नज़रिए से भी बताइएगा।
लतिका जी, सबसे पहले तो आपको और मैं अपने सभी श्रोताओं को यहाँ से कुंडली टीवी के माध्यम से सबको नमस्कार।
जी।
आपने बहुत अच्छा प्रश्न शुरुआत में ही पूछ लिया। ये बहुत इसका बहुत महत्व है इस बात का कि हमें अपनी किचन में बैठकर, रसोई में बैठकर खाना खाना क्यों चाहिए।
जी।
दोस्तों, आप अपने जब बाप दादा के साथ बैठकर, अपने पिताजी के साथ, दादाजी के साथ बैठकर या दादी के साथ बैठकर, अपनी माँ के साथ बैठकर जब ये सवाल पूछेंगे तो आपको इसका उत्तर बहुत अच्छा मिलेगा। इसके लिए मुझे मेरी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। परंतु क्योंकि सवाल लतिका जी ने इस मंच से पूछा है तो उसके लिए मैं इसका उत्तर देने की कोशिश करूंगा। क्योंकि बात ज्योतिष के अनुसार है तो ज्योतिष का जो महत्व है मैं वही बताना चाहूँगा। जहाँ खाना पकता है चूल्हे के पास, वहाँ बैठकर खाने से मंगल हमेशा नेक असर देता है।
जी। जी।
खाना जो है उसका जो ग्रह है उसको मंगल के साथ रिलेट करते हैं। तो जब भी खाना जहाँ बनता हो वहाँ बैठकर खाना खाने से मंगल उच्च होता है। जब भी मंगल नेक और उच्च होता है तो राहु का जो मंदा असर है वो खत्म हो जाता है।
जी।
तो जो भी दोस्त मेरे इस वीडियो को सुन रहे हैं, अगर एक मिनट के लिए वो ज्योतिष महत्व को छोड़ दें, किसी भी तरह की उनको परेशानी आ रही है, उनका राहु खराब है, मंगल राहु कुंडली में किसी भी तरह से दृष्टि से मिल रहा है, इकट्ठा बैठा है, या राहु से मंगल की टक्कर हो रही है या मंगल से राहु की टक्कर हो रही हो, इस तरह का कोई भी योग इनकी कुंडली में जब बन रहा हो तो ऐसे आदमी को, ऐसे जातक को तो अवश्य बैठ किचन में जहां खाना पकता हो वहां बैठकर खाना खाना चाहिए।
जी। जी।
और जिनको इसकी बहुत गंभीर समस्या आ रही है, राहु की वजह से परेशानियां, किसी भी तरह की मेंटल पीस डिस्टर्ब है, तो ऐसे जातकों को तो मैं और हिदायत दे दूंगा कि नीचे ज़मीन पे बैठकर, किचन के किचन में ज़मीन पर बैठकर खाना खाने से उनको इस तरह की सभी परेशानियों से राहत मिलेगी।
जी। जी। जी।
बहुत अच्छा सवाल आपने लतिका जी पूछा और मैं आशा करूंगा कि मेरे इस सवाल से जितने भी जो मेरे श्रोता हैं, मेरे दोस्त हैं, वो सबको इसका लाभ होगा। ये ऐसा उपाय है जिसको उपाय ना समझकर हमारा, हमारे रिचुअल्स, हमारे संस्कारों में भगवती आप पे कृपा करे।
जी जी।